Hi everyone, welcome to study spring. और आज हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे अपना m laxmikant summary का चैप्टर नंबर सिक्स का सेशन टू, जो नागरिकता से संबंधित होगा। और आज का जो सेशन होने वाला है ये आपके बेसिक क्लियरेंस को बहुत ज्यादा क्लियर करने वाला है, क्योंकि यहाँ से जो भी क्वेश्चन आते हैं वो स्टेटमेंट टाइप के पूछे जाते हैं। इससे पहले हम लोगों ने पूरे आर्टिकल को देखा जो नागरिकता से संबंधित थे। आज उसके जो मॉडरेट टाइप्स क्वेश्चन जहाँ से बनते हैं उसी को डिस्कस करने वाले हैं। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल डेडिकेटली आपके लिए वर्क करती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि ये हमारे motivation का एक बहुत बड़ा कारण होता है। आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। सबसे पहले अगर हम लोग देखें, सरकार ने नागरिकों के लिए एक कानून बनाया था जिसको हम लोगों ने नागरिकता अधिनियम 1955 के रूप में जाना। और 1955 में बहुत सारे चेंजेस हुए थे। 1955 में जो चेंजेस हुए वो इस तरीके से थे, सारे को सीरियल वे में आपको दिया गया हुआ। एक लास्ट जो अमेंडमेंट हुआ है वो आपका 2019 में हुआ है, citizenship अमेंडमेंट एक्ट 2019। और ये कंट्रोवर्शियल रहा था, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस पे अपना जजमेंट दिया और इसको सही माना। इस कानून में एक रूल क्या लगाया गया हुआ था कि 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले जो भी लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले तक के जितने लोग जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान या बांग्लादेश से आए हुए हैं, अगर वो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई होंगे तो, और वो अगर अवैध रूप से यहाँ नहीं आए होंगे तो उनको भारत का नागरिक माना जाएगा। लेकिन इसमें टर्म एंड कंडीशन जोड़ा गया कि ये इस कारण से केवल इतने ही जो जातियां हैं या धर्म है जिनको यहाँ पे माना गया हुआ है, इनको यहाँ पे नागरिकता दिया गया, क्योंकि ये इस देश में, मतलब कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, ये जो मुस्लिम मेजोरिटी वाले कंट्री है, यहाँ पे ये प्रोसिक्यूट होते हैं, इस कारण से हम इनको नागरिकता देंगे। कंट्रोवर्शियल हुआ था क्योंकि आर्टिकल 15 ये नहीं बोलता है कि आप किसी के जाति, धर्म, लिंग के आधार पर जो है भेदभाव कर सकते हैं या गवर्नमेंट ऐसा कोई लॉ बना सकती है, बट वहां पे पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटी टाइप्स कोई वर्ड नहीं लिखा गया हुआ था। और सेम चीज आर्टिकल 16 में लिखा गया हुआ है कि आप जो है वो निवास स्थान के हिसाब से जो है वो इस तरीके का कोई रूल नहीं बना सकते जो किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन करता है, और स्टेट गवर्नमेंट इसका फायदा उठाती है, कोई दिक्कत नहीं है। सेम उसी तरीके से पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटी वर्ड नहीं लिखने के कारण, ठीक है ना, धार्मिक रूप से शोषित नहीं होने के कारण एक वर्ड नहीं जोड़ा गया हुआ था, जिसके कारण गवर्नमेंट ने ये लॉ लगाया, रूल बनाया, और ये रूल सही है आज के समय में। और इसमें एक और टर्म एंड कंडीशन जोड़ दिया गया कि इससे पहले ऐसे लोगों को नागरिकता प्राप्त करने के लिए पंजीकरण करवाना होता था, और टर्म क्या जुड़ा हुआ था कि उनको एटलीस्ट 11 वर्ष तक भारत में रहना हुआ होता था। अब इसको कम करके फिर से पांच वर्ष कर दिया गया हुआ है। तो ये कुछ सिंपल बातें थी जो जानना जरूरी है आपको इस सेशन के हिसाब से। बाकी आते हैं हम लोग कि कैसे हम लोग नागरिकता को अर्जन कर सकते हैं।
तो भारत की जो नागरिकता है वो मुख्यतः जन्म के आधार पर, वंशानुगत आधार पर, पंजीकरण के हिसाब से, प्राकृतिक रूप से या किसी क्षेत्र के भारत में मिला लिए जाने के बाद, जैसे कि अगर आप पुदुचेरी की बात करें तो वहां के जो लोग होते थे उनको स्वतः भारत की नागरिकता मिल गई। इस तरीके से जो है हम लोग भारत की नागरिकता को प्राप्त कर सकते हैं। एक एक करके हम लोग इसको डिस्कस करेंगे कि जन्म के हिसाब से भारत की नागरिकता कैसे किसी व्यक्ति को मिल सकता है। अगर आप इसके ऊपर आएंगे तो भारत में 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, 26 जनवरी 1950 को, मतलब कि 26 जनवरी से उन्नीस सौ, छब्बीस जनवरी 1950 से बाद ले लीजिए, मतलब कि 27 जनवरी को ले लीजिए, और 1 जुलाई 1947 से पहले, मतलब कि 1 जुलाई तक की बात को आप ले लीजिए। अगर किसी व्यक्ति का के माता पिता दादा दादी में से कोई भारत में जन्मा हुआ है या और उसको भारत की नागरिकता है तो उससे जो खानदान पैदा होंगे वो उनको स्वतः भारत की नागरिकता मिलेगी, जैसे कि हमको आपको मिलती रहती है। इसमें एक और टर्म जोड़ा गया कि 1 जुलाई को या उसके बाद जन्म लेने वाले व्यक्ति केवल तभी भारत के नागरिक माने जाएंगे यदि उनके जन्म के समय उसके माता पिता में से किसी एक का संबंध भारत से होगा। मतलब कि 1 जुलाई के को या उसके बाद, मतलब कि 2 जुलाई से मान लीजिए, अब 2 जुलाई को एक व्यक्ति जन्म लेता है और 2 जुलाई को एक व्यक्ति जन्म लेके बोलता है कि भाई साहब हम भारत की नागरिकता को ले सकते हैं, लेकिन उसके पास कोई प्रूफ नहीं है कि उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक है कि नहीं, या इस समय उसके माता पिता में से कोई भारत का नागरिक है कि नहीं। सपोज दैट ऐसा भी हो सकता है कि उसके माता पिता ने अमेरिका का, का जो है वो नागरिकता लिया और उसका बच्चा जो है वो भारत में आकर के पैदा होता है और वो बोलता है कि हमें भारत की नागरिकता चाहिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें से इस समय में जब उसका जन्म होता है उस समय में उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होना चाहिए, तभी वो जो है वो अप्लाई कर सकता है भारत की नागरिकता के लिए, एलिजिबल हो सकता है भारत की नागरिकता के लिए। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, अगर किसी व्यक्ति का जन्म 3 दिसंबर 2004 के बाद भारत में हुआ है तो वह उसी दशा में भारत का नागरिक समझा जाएगा यदि उसके माता पिता में से या दोनों में से कोई एक भारत का नागरिक रहा होगा। यह टर्म नया जोड़ा गया हुआ था 2004 में। 2004 में जोड़ा गया कि अगर दो तीन दिसंबर 2004 के बाद कोई व्यक्ति भारत में जन्म लेता है, ठीक है, तो भारत का नागरिक वो तभी माना जाएगा जब उसके माता पिता दोनों उसके जन्म के समय भारत के नागरिक होंगे। यहां टर्म जोड़ा गया हुआ था कि 1 जुलाई वाले में केवल माता या पिता में से कोई एक होगा, लेकिन 2004 में यह जोड़ा गया कि जब तक दोनों नहीं होंगे भाई साहब तब तक हम भारत की नागरिकता नहीं दे सकते हैं आपको। कहानी खत्म है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग वंश के आधार पर। अब एक व्यक्ति जो ऐसा होता है कि भूमिहार होता है, ठीक है, एक व्यक्ति जो भूमिहार है, एक व्यक्ति जो ब्राह्मण है, और इस तरीके से जितनी जातियां हैं जैसे कैटेगराइज की गई हुई उसकी बात करते हैं। इसमें एक व्यक्ति भूमिहार है जो ब्राह्मण से शादी करता है या ब्राह्मण किसी भूमिहार से शादी करता है, और ये ब्राह्मण भाई साहब चले जाते हैं अमेरिका, ठीक है, तो एक्चुअली में क्या होता है कि यहां से जितने लोग जन्म लेंगे, यहाँ पे जो अमेरिका के हैं उनकी बात को तो आप छोड़ दीजिए, लेकिन यहाँ से जो लोग जन्म लिए हुए हैं वो वंश के हिसाब से तो भारत के नागरिक होंगे ही होंगे ना।
या फिर ये ब्राह्मण जो है, इनका जो बच्चा अमेरिका में जन्म ले रहा है, ये अपने वंश के हिसाब से भारत में नागरिकता के लिए कोट कर सकता है कि हम भारत की नागरिकता लेंगे। सेम चीज यहाँ मेंशन किया गया हुआ है कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, लेकिन 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के पहले हुआ है, मतलब 26 जनवरी 1950 को ही ले लीजिए आप, और एक व्यक्ति का जन्म मतलब 26 जनवरी हो गया और इसको आप 1 फरवरी 1950 को मान लीजिए इसका जन्म होता है। अब वह भारत के बाहर अगर उसका जन्म हुआ है तो वह वंश के आधार पर भारत का नागरिक बन सकता है यदि उसके जन्म के समय में उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होगा। मतलब कि इस जो ब्राह्मण का बेटा था जो अमेरिका में जन्म लिया, इसकी माता बोली कि हम अमेरिका की नागरिकता को नहीं ग्रहण किए हुए, हम भारत की नागरिकता को लेकर के ही रहेंगे। अब इस कंडीशन में ये बच्चा जो है वो वंश के आधार पर भारत का नागरिक होगा। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को या इसके बाद यदि किसी व्यक्ति का जन्म देश के बाहर होता है, मतलब कि 11 दिसंबर को मान लीजिए या 10 दिसंबर को मान लीजिए, एक व्यक्ति का जन्म हो जाता है देश के बाहर, वह तभी भारत का नागरिक माना जाएगा जब उसके जन्म के समय उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होगा। यह भी टर्म उसी में जोड़ा गया हुआ था। ठीक उसी तरीके से 2004 में एक चेंजेस आया हुआ था। इस 2004 के चेंज में यह बोला गया हुआ था कि यहाँ पर क्या होगा कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म 3 दिसंबर 2004 के बाद भारत में, भारत से बाहर जन्म लिया हुआ है और वो वंश के आधार पर भारत की नागरिकता को लेना चाहता है, तो उसमें एक टर्म जोड़ा जाएगा कि उसके जन्म के एक वर्ष के भीतर भारतीय कंसुलेट में उसके जन्म का पंजीकरण अगर नहीं कराया जाता है तो उसको हम भारत की नागरिकता नहीं देंगे। यहाँ तक की कहानी खत्म हो जाती है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट के ऊपर। नेक्स्ट हमारा आता है पंजीकरण के द्वारा। अब पंजीकरण की बात अगर करें तो आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो तो भारत की नागरिक है और इसके लिए वर्क करते हैं हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स जो मिनिस्ट्री है वो इसके ऊपर वर्क कर रही है, डे टू डे वर्क कर रही है। इसमें अगर आप देखिएगा तो केंद्र सरकार आवेदन प्राप्त करने पर किसी व्यक्ति को जो है अगर देखती है कि उसमें वो एलिजिबिलिटी है तो हम उसको भारत की नागरिकता दे सकते हैं, उसका पंजीकरण कर सकते हैं भारत के नागरिक के रूप में। इसमें टर्म लेकिन जोड़े हम, अगर टर्म नहीं जोड़ेंगे तो हर एक पूरा पाकिस्तानी पाकिस्तान से प्रोसिक्यूट होकर इंडिया में चलाएगा, बोलेगा भाई साहब इंडिया से बढ़िया कोई है नहीं, और भारत में जब ब्लास्ट होगा तो वो बोलेगा कि भाई साहब जो है अल्लाह अकबर का नारा लगाएगा और जिहादी बन करके आएगा यहाँ पे। अब ये अल्लाह अकबर जो है वो बैड फेवर में होगा ना कि गुड फेवर में होगा। अल्लाह अकबर का नारा हमारे देश के मुसलमान भी लगाते हैं जो देश में हमारे सैनिकों में सेवा देते हैं अपनी, और एक अल्लाह अकबर का नारा वो भी लगाते हैं जो आईएसआईएस के एजेंट होते हैं। तो अगर इस तरीके के हम टर्म एंड कंडीशन नहीं जोड़े हुए होते तो पता चलता है कि सारा बांग्लादेशी इंडिया में आकर के बैठा हुआ है, सारा रोहिंग्या इंडिया में आकर के बैठा हुआ है।
इसके लिए हमने एक लॉ लगाया, एक रूल लगाया कि भारतीय मूल का व्यक्ति जो नागरिक प्राप्त करने के लिए आवेदन करता है, उसके सात वर्ष के पहले से वो भारत में रहा हुआ है, उसी व्यक्ति को भारत का नागरिक मानेगा। अभी सात वर्ष तक रहेगा तो ऐसा तो कोई पुलिस नहीं होगा जो इसको पकड़ेगा नहीं कि भाई साहब तुम अवैध रह रहे हो कि नहीं रह रहे हो। इसके बाद भारतीय मूल का वह व्यक्ति जो अविभाजित भारत के बाहर या किसी अन्य देश में अन्यत्र रह रहा हो, उस व्यक्ति को हम लोग पंजीकरण के द्वारा भारत का नागरिक बना सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, इसे इसमें वर्क किया जा सकता है। बट टर्म एंड कंडीशन यह होना चाहिए कि उसके पास किसी और देश की नागरिकता नहीं हो। नेक्स्ट आएंगे हम लोग, वह व्यक्ति जिसने भारतीय नागरिक से विवाह किया हो और वह पंजीकरण के लिए प्रार्थना पत्र देता हो, सात वर्ष से वह भारत में रह रहा होगा। एक व्यक्ति है एक्स, एक लड़की है, वाई एक लड़का है जो इस लड़की से शादी करता है, एक्स भारत की है और वाई पाकिस्तान का है। अब ये पाकिस्तान के जो भाई साहब है वो बोलते हैं कि भाई साहब हम पाकिस्तान में बहुत ज्यादा परसिक्यूटेड होते हैं, हमको इंडिया में आने दीजिए, आने दीजिए। तो इसमें टर्म एंड कंडीशन क्या जोड़ा जाएगा कि भाई साहब आप पत्नी के साथ तो रह रहे हैं सात साल से यहाँ पे, अगर आप पांच साल से भी रह रहे हैं तो हम आपको नागरिकता नहीं देंगे, तो आप कम से कम सात साल तक यहाँ पर रहिए और उसके बाद अप्लाई कीजिए, हम आपके पंजीकरण को स्वीकार करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। आप अपने पाकिस्तान में आपको, आपका पाकिस्तान मुबारक हो। इसके बाद भारत के जो नागरिक है उसके नाबालिग बच्चे जो होंगे, अगर वो किसी दूसरे देश में रह रहे हैं तो वो भारत के लिए अप्लाई कर सकते हैं, भारत की नागरिकता के लिए। नेक्स्ट आता है हमारा, यदि व्यक्ति जो पूरे आयु या क्षमता का हो उसके माता पिता के नागरिक के रूप में पंजीकृत हो जाता है तो वो व्यक्ति स्वतः भारत का नागरिक हो जाएगा। यहाँ ये बातें तो सिंपल है जो सारे लोग जानते हैं, जो यहाँ से इंपॉर्टेंट निकलने वाले बातें हैं उसी को देखेंगे हम लोग। इसके बाद एक और टर्म जोड़ता है, कोई व्यक्ति जो पूरी आयु या क्षमता का हो या वह अपने माता पिता जो है उसके स्वतंत्र भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत किए गए होंगे तो वह पंजीकरण के इस प्रकार के आवेदन देने के बाद बारह महीने के साधारण निवास कर रहा होगा जो व्यक्ति, वो व्यक्ति भारत का नागरिक बन सकता है। मतलब या तो वो अविभाजित भारत का में जो है वो व्यक्ति क्या हुआ होगा कि यहाँ से चला गया रहा होगा, अब उसका जो बेटा है वो बोलता है कि भाई साहब अपने अपने माता पिता को बोलता है कि आप तो बहुत बड़ी गलती कर ली है, आप इतने खूंखार देश पाकिस्तान में आके रहते हैं जहाँ पे हमारा कोई इज्जत नहीं है। तो वो बोलेगा कि भाई साहब हम हम जाते हैं, आपको आपका पाकिस्तान मुबारक हो, हम इंडिया में जाते हैं, तो वो इंडिया में आ सकता है। ये सारी बातें हैं जो पंजीकरण के द्वारा होती है। अब आते हैं हम लोग प्राकृतिक रूप से कैसे नागरिकता मिलता है। तो केंद्र सरकार आवेदन, केंद्र सरकार को जैसे कोई व्यक्ति आवेदन देता है तो अगर वो अवैध प्रवासी नहीं है, इलीगल इमिग्रेंट नहीं है, मतलब रोहिंग्या नहीं होगा, वो पाकिस्तानी नहीं होगा, ऐसे बात कर लीजिए आप, तो अगर वो भारत की नागरिकता के लिए उसको प्रमाण पत्र मिल जाता है तो हम लोग उसको जो है प्राकृतिक रूप से नागरिक प्रमाण पत्र जो है वो सरकार उसको प्रदान कर सकती है यदि वह व्यक्ति निम्नलिखित योग्यताएं रखता है। इसमें टर्म एंड कंडीशन जोड़ा गया कि ऐसे देश से संबंधित नहीं हो जहां भारत की नागरिकता स्वीकार नहीं की जाती है या प्राकृतिक रूप से भारत की नागरिकता स्वीकार नहीं की जाती है, तो भाई टिट फॉर टैट करेंगे, आप नहीं स्वीकार करते तो हम आपके देश के लोगों को क्यों स्वीकार करेंगे। नेक्स्ट आता है, यदि वह किसी अन्य देश का नागरिक हो तो वह भारतीय नागरिकता के लिए अपने आवेदन की स्वीकृति पर उस देश की नागरिकता को त्याग देगा। मतलब आप पाकिस्तान के हैं, आपको ऐसा लगता है कि हम पाकिस्तानी होकर के बहुत बड़ा गलती कर रहे हैं, और आप इंडिया में आते हैं और भारत का लोग, भारत की अगर कानून आपको बोलती है कि आपको जैसे भारत की नागरिकता मिलेगा आप पाकिस्तान की नागरिकता को त्याग कीजिए, अगर आप इसके लिए राजी हैं तो आपको प्राकृतिक रूप से हम भारत की नागरिकता दे देंगे। अदरवाइज अगर आप ये सोचिएगा कि हमारे दोनों हाथ में लड्डू हो और हमारे अल्लाह हमारे साथ हो, it is not possible. Next अगर हम लोग आएंगे, यदि वह भारत में रह रहा हो या भारत सरकार की सेवा में हो या इनमें से थोड़ा कोई और थोड़ा अन्य हो और 12 वर्ष पूर्व से वो भारत में रह रहा हो इस कंडीशन में, तो उसको भारत का नागरिक माना जाएगा। इस टर्मिनोलॉजी को अभी बंद कर दिया गया हुआ है। और बाकी के बात जो भी 14 वर्ष का और 12 वर्ष का जो बात है, ये 2019 में जो चेंज, चेंजेस हुआ है, इसमें 5 वर्ष की बात को जोड़ दिया गया हुआ है। तो इस कंडीशन में आप केवल इसको पढ़े, इसके चीज को आप एग्जाम के फैक्ट के लिए कभी मत जोड़िएगा, इसको हम इसीलिए दिए हैं कि आप इसको केवल पढ़िए, इसके बाद 2019 के फैक्ट को जोड़िएगा जो आपको स्टार्टिंग में ही हमने दे दिया था। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्षेत्र समाविष्टि के हिसाब से। अब एक पार्ट था जो हमारा पुदुचेरी था, ठीक है, एक हमारा पार्ट जो था वो पुदुचेरी था। ये अपना चंद्रनगर, चंद्रनगर, माहे, यमान और कराकल, ये सारे पार्ट को मिलाकर के पुदुचेरी बनाया गया। अब जब पुदुचेरी बना तो यहाँ के जो नागरिक होंगे वो फ्रांसीसी तो नहीं कहे जाएंगे, तो ये इंडियन कहे जाएंगे। इसके लिए रूल बना हुआ है कि जैसे ही किसी, अ, क्षेत्र को हम भारत में समाविष्ट करेंगे तो वहां के नागरिकों को हम स्वतः ना-, भारत की नागरिकता दे देंगे। यहाँ की कहानी यहीं पे खत्म हो जाती है। यहाँ से केवल और केवल ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसमें कौन सा पार्ट जो है वो भारत में नागरिकता प्राप्त करने के लिए सही नहीं है, उसमें एक फैक्टर आपका ये भी लिखा हुआ होगा। सारी बातें क्लियर है। इतना जो प्रोसेस था भारत की नागरिकता को प्राप्त करने का प्रोसेस था। अगर आपको ऐसा लगा कि ये सारे चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट थी तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि ये हमारे motivation का एक कारण है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखेंगे कि भारत की नागरिकता कैसे समाप्त हो जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन बनकर के आते हैं। ये आपका सेशन नंबर टू, अ, टू था। नेक्स्ट सेशन हम लोग सेशन 3 देखेंगे जो फिर से नागरिकता पर होगा और ये लास्ट सेशन होगा, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है आपके लिए। बट आपको लग रहा है कि ये सारे वीडियोस जो भी आपके लिए डाले जा रहे हैं अगर इंपॉर्टेंट होता है तो ग्लोबल लेवल पर शेयर कीजिए, क्योंकि आपका सपोर्ट हमें motivation देता है, जो हमें नए दिन एक नए, अ, हर एक दिन एक नया काम करने के लिए मोटिवेट करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care.